किसान भाई नमस्कार, malwa farm में आपका स्वागत है। ये वीडियो बना रहे हैं गगन भाई के पास साहिब dairy farm पे। आज इनके फार्म पे हमने विजिट करी है। कुछ गायें इनके पास सेल के लिए अवेलेबल है। क्या क्या रेट की गायें रहेंगी, कितने दूध की गायें रहेगी, उसके बारे में ये वीडियो रहेगा। Punjab में मंडी डबवाली पे इनका फार्म है। इनके फार्म पे आकर आप ब्रीडेड गायें तीस लीटर से लेकर चालीस लीटर, पैंतालीस लीटर एक दिन में जो दूध देने की क्षमता रखती हैं, वो गायें आपको काफ़ी वाजिब रेट पे मिल जाएगी। तो गगन भाई हमारे साथ मौजूद हैं, आइए इनके साथ आपकी मुलाकात करवाते हैं। अगर गायें खरीदनी है आपने तो जाहिर सी बात है कि आपको Punjab में विज़िट करनी पड़ेगी। क्यों Punjab में विज़िट करनी पड़ेगी? चाहे आप Gujarat से हो, चाहे Maharashtra से, चाहे साउथ India से, Karnataka से, या फिर जम्मू कश्मीर से, यूपी से, एमपी से, मतलब लास्ट की बात कि India में कहीं से भी हो, Punjab में विज़िट करोगे तो आपका फ़ायदा है। फ़ायदा क्या है? क्योंकि एक तो आपको ब्रीड प्योर मिल जाएगी जो तीस लीटर, चालीस लीटर, पचास लीटर एक दिन में दूध देगी, और दूसरा रेट आपको जेन्युइन मिल जाएगा। इसीलिए लोकल गायें खरीदने की बजाय Punjab में आओ, बढ़िया गायें खरीद कर लेकर जाओ। तो गगन भी काफ़ी अच्छे फार्मर भी हैं और कॉस्ट सेलर भी हैं। तो आइए इनके साथ मुलाकात करवाते हैं आपकी। भाई साहब नमस्कार, क्या हाल है जी?
नमस्कार सर, बहुत बढ़िया सर।
कितनी गायें सेल के लिए अवेलेबल है आज,
आज सर पंद्रह एनिमल है सर।
और एवरेज रेट और दूध,
सर सिक्सटी फाइव से लेकर सर एट्टी फाइव तक।
दूध की एवरेज जी?
सर ट्वेंटी सेवन से लेकर सर थर्टी फाइव तक की है सर।
ठीक है। किसान आपके पास आ गए, चालीस लीटर का चालीस लीटर निकलेगा, उसकी क्या गारंटी है आपकी?
हाँ जी। देखो सर, अगर कोई बंदा Milking करके लेना चाहता है ना सर, तो हम Milking करवाने के लिए रेडी है, इसके लिए हम भी तैयार रहते हैं सर। बट देखो हमने लाइव Milking करवाई क्योंकि किसान में की डिमांड आ रही थी सर। हम जो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं। सही निर्मल भाई, एक बात आती है, देखो हर एक बंदे की अलग अलग डिमांड होती है, डिमांड के अकॉर्डिंग सर हमने खरा उतरना होता है। देखो जी अभी सफ़र में जानी है, सफ़र सर्वाइव करेगी जो एनिमल, कस्टमर ने वही लेके जानी है, ठीक है ना सर।
जी।
तो <coughs> प्रेग्नेंट एनिमल सर, जो जैसे किसकी डिमांड होती है वन मंथ कच्ची लगा लो, ट्वेंटी डेज कच्ची लगा लो, तो वो उसके डिमांड के अकॉर्डिंग सर वो एनिमल परचेज करता है। देखो इसमें हमारा ये नहीं कहते क्योंकि किसान भाई कमेंट कर देते हैं नीचे भी, हाँ जी Milking करके दिखाओ, बोलना आसान। सर कस्टमर की डिमांड ही वही है, अगर उनकी डिमांड के अकॉर्डिंग हम चलेंगे नहीं सर, अपनी मर्जी करेंगे तो सर कैसे पूरे आएंगे, सही ना सर। देखो जी किसान भाइयों, जो एनिमल सफ़र में सर्वाइव करेगा ना, देखो गाय बच्चा देती है, उसके बाद उसका जो उसको प्रॉपर डाइट चाहिए ना, वो सफ़र में नहीं मिलती है सर, तो वो वीकनेस आ जाती है सर, क्योंकि जो उसके दूध बढ़ाने का पीरियड होता है ना सर, वो सर स्ट्रेस में लगा लो, सफ़र में निकल जाता है। तो ये चीज़ होती है सर। देखो किसान भाई अभी आप बोल रहे हो भी जवाबदारी जवाबदारी सर देखो हम बैक हील चेक करके लेते हैं, इसका बैकग्राउंड क्या था, मदर कौन था इसका, इसका डैम कौन सा, वो सारी चीज़ें हम चेक करके लेते हैं सर, सायर कौन सा, डैम कौन सी है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें होती हैं सर एक अच्छे फार्मर के लिए, जो आगे जाके फार्म को भी बढ़ावा मिले, सक्सेस की तरफ जाए। देखो जी गारंटी की बात करते तो सर हम जो भी किसान भाई आना चाहता है सर Milking करके लेके जाए हमारे पास, चाहे दो दिन तीन दिन रुक जाए सर।
तो गायें चलाओ जी, पहले नंबर पे कौन सी चलाओगे?
जी सर, जी सर।
बैकग्राउंड बता दो जी इस गाय का, कौन से ब्यांत की गाय
ये सर फर्स्ट टाइमर और चार दांत है फेस से निर्मल भाई।
और कितने दूध की है?
ये सर ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट कर जाएगी सर फर्स्ट टाइमर में सर।
बच्चा दे दिया,
मेल फीमेल का है सर।
बछड़ी है।
जी सर ये बछड़ी है सर, ये वाली सर।
कौन सी, ये वाली या ये वाली? ये वाली, ठीक है।
जी सर।
कितने दिन हुए बच्चा दिए को?
ये सर अभी एक दो एक दिन ही हुआ है सर इसको अभी, यानी कि स्टार्टिंग इसकी अठारह लीटर उन्नीस लीटर से है सर।
अभी अठारह उन्नीस लीटर है।
अठारह उन्नीस से खीस जो बोलते हैं सर फर्स्ट टाइमर का दो, ये सर देंगे हम सर सेवेंटी में दे देंगे सर।
क्या रेट पे सेल करोगे?
बाकी किसान भाई आप गाय के करेक्टर जी सर देखो निर्मल भाई एक बात होता है, फर्स्ट टाइमर बछड़ी है, इसने ग्रोथ करना है, ये चीज़ें फार्म को आगे लेके जाती हैं।
थोड़ा सा रस्सा पकड़ कर चलाओ जी।
देखो ब्रीड वाइज लगा लो, करेक्टर वाइज लगा लो, गाय के करेक्टर देखो, पहले तो कंपैक्ट साइज आर्डर देखो, ये देखो सर बिल्कुल कंपैक्ट साइज जैसे होता है ना फॉरेन टाइप में। <coughs> देखो जरूरी नहीं है गाय का आर्डर बड़ा उसने दूध देना है, क्वालिटीज होती हैं, बैक यील्ड होता है, सायर का रिकॉर्ड होता है, मदर का रिकॉर्ड होता है। देखो जी अभी ये एनिमल है सर गाय का एक एक करेक्टर लगा लो आप, स्किन कोड वाइज लगा लो, आर्डर कोड लगा लो, ये देखिए बिल्कुल कंपैक्ट, ये देखो बॉडी वेट लगा ली, फर्स्ट टाइमर की हेड लगा ली है, यानी कि जो जो करेक्टर एनिमल को चाहिए ना दूध निकालने में जो मैटर रखते हैं वो चीज़ें सारी हैं सर इसमें। देखो जी अभी जो नया किसान आता है ये चीज़ें फार्म को बढ़ावा देती है निर्मल भाई, क्योंकि इसने ग्रोथ करनी है आगे जाके, क्योंकि दांतों में है, ठीक है ना। जब ये सेकंड टाइमर भी जाएगी इसने हेड भी बढ़ानी है, इसने दूध भी बढ़ाना है, इसने अडर भी बढ़ाना है। देखो जी दो चार पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा लगा दिया एक बार कस्टमर, बट एक बात आती है भी आगे जाके उसको दगा नहीं होगा, ये मैं लिख के देता हूँ। और ये जो आगे आगे प्रोडक्शन हुई है सर, ये एक के साथ एक फ्री वाला ऑफर लगा लो सर। देखो बछड़ी देखो निर्मल भाई कितनी प्यारी, ये देखो सर, यही तो चीज़ है सर।
फेस करना इधर को काफ़ी खूबसूरत है ना।
देखो अगर कोई बंदा फार्म वाला लगा लो सर, मैं लगा लूँ सर, अगर ये बछड़ी की कीमत लगाना चाहूँ मैं दस हज़ार में इसको रख लूँगा सर, दस हज़ार में मैं रख लूँगा सर, गाय तो साठ हज़ार में रहेगी सर। अगर कोई देखा जाए तो बछड़ी की कहते हैं अभी यही है सर, इसकी कमाई यही है सर, कीमत ही यही है सर इसकी बछड़ी की।
इस गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये निर्मल भाई सेकंड टाइम ने बच्चा देगी और अभी बत्तीस तैंतीस बत्तीस तैंतीस लीटर की दूध लीटर की कह सकते हैं अभी जाएगी, उम्मीद है सर इनसे।
और दांतों में
दांतों में सर ये छः है।
कितने दिन ले जाएगी बच्चा देने में?
ये सर अभी ट्वेंटी डेज आराम से ले जाएगी निर्मल भाई गाय का।
और क्या रेट पे सेल करोगे जी?
ये सर दे देंगे सेवेंटी थाउजेंड में सर।
सत्तर हज़ार में।
जी सर देखो निर्मल भाई एक बात है, गाय के करेक्टर चेक करो, स्किन कोड लगा लो, बॉडी वेट लगा लो, इक्वल गैप पे थन लगा लो और हाई Milking वेन लगा लो। देखो udder attached high milking vein proper, देखो जो जो करेक्टर होते हैं ना दूध निकालने वाले वो इंक्लूडेड होता है सर। आप मेरी वीडियो देखना सर, एक एक जो भी एनिमल होंगे सर बिल्कुल करेक्टर से फुल होंगे। ये देखिए स्किन कोट देखिए गाय का कितना पतला है। ये चीज़ें होती हैं सर दूध निकालने में जो मैटर करती है। ये देखिए कितना शानदार, मन कह सकते हैं ना भी बिल्कुल कागज कपड़ा मैटर करता है सर, क्योंकि अगर खाली आपने बॉडी वेट लेके आना है ना, हाथी लेके आना है, वो दूध नहीं उतना निकाल पाएगा सर। ये चीज़ें नोटिस कर लो सर मेरी। ऐसा स्किन कोट ये देखिए, head length, body weight, udder attach high milking vein और गाय का ड्राई पीरियड, ये देखो ये चीज़ें मैटर करती हैं। ये देखो, ये देखो, ये चीज़ें होती हैं मैटर करती हैं। ये कितना ड्राई पीरियड दिया गया गाय को, ये देखिए, ये चीज़ होती है। देखो इस गाय को प्रॉपर ड्राई पीरियड मिला है, क्योंकि अगर ड्राई पीरियड है ना गाय का तभी जाके आगे नेक्स्ट लैक्टेशन है, क्योंकि अगर ड्राई पीरियड नहीं दोगे ना आप, क्योंकि हर एक किसान भाई भी बहुत तरह के होते हैं, फार्मर बहुत तरह के होते हैं, कोई बंदा होता है दूध का लालची लगा लो, या हर एक बंदे को लालच होता है सर अपनी इनकम के इनकम के प्रति, बट वन मंथ के दूध के पीछे अपना साल ना खराब कर लो सर, ये प्लीज़ रिक्वेस्ट है। ड्राई पीरियड दिया करो गाय को प्रॉपर जो उसको चाहिए। ड्राई मैटर भी हम वीडियो बनाएंगे स्पेशल भी, कब उसको बॉडी वेट पे ड्राई मैटर करना चाहिए वो हम सारी बताएंगे आपको, ठीक है।
इस गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये सर थर्ड टाइमर में बच्चा देगी निर्मल भाई।
और दूसरे ब्यांत का दूध कितना था?
दूसरे ब्यात का सर इसका चौंतीस पैंतीस, चौंतीस पैंतीस था सर, अब सर फोर्टी तक जाएगी आराम से।
अब और क्या रेट पे सेल करोगे?
ये सर एट्टी में कर देंगे सर।
अस्सी हज़ार में।
जी सर देखो निर्मल भाई एक बात है, दांतों में सर ये है तो सर बरी निकाल रही है सर, मीन्स ऐसा नहीं है कि बॉडी वेट में कम है या गाय का हेल्थ लगा लो, हेल्थ से कोई कम है।
चलाओ जी गाय को। तो दांतों में भरी है फिर? ठीक है।
देखो निर्मल भाई ये चीज़ें होती हैं, लैक्टेशन लगा लो वो दिखाई दे देता है एनिमल में, ठीक है ना। मैं बोल रही हूँ इसको सेकंड नहीं सर, वो बात नहीं है। जो चीज़ है रेयर में गाय का स्ट्रक्चर देखो, स्किन कोड देखो, बिल्कुल पतले स्किन कोड की दी है, देखिए high milking vein, udder attached high milking vein देखिए सर, और प्रॉपर इसका भी ड्राई पीरियड देखिए सर, आप दिखाते हैं, ये देखो, ये देखो, ये चीज़ें होती हैं सर, ये चीज़ें चेक करके एनिमल लेते हैं सर। ऐसा नहीं है भी हमने रेट लगा दिए गाय का बाद में या कोई हम अदर फार्म से वैसे लोकल में उठा के ले आए। देखो बैक यील्ड लगा लो, लैक्टेशन लगा लो, तो वो चीज़ें मैटर करते हैं। देखो जी हम ऐसा नहीं है जिसका थर्ड होगा हम थर्ड बोलेंगे, ठीक है ना, जिसका सेकंड होगा सेकंड बोलेंगे। ऐसा नहीं है सर भी सेकंड थर्ड लैक्टेशन की गाय नहीं आ रही है सर, आती है, ठीक है। देखो किसान भाई हो, बाकी गाय की फेस क्वालिटी वाइज जज करोगे तो बोलने को इसको सेकंड टाइम ही बोल सकते हैं। निर्मल भी ये देखिए गाय की क्वालिटी देखिए, हेड लेंथ देखिए, साइज देखिए गाय का, गाय को देखिए प्रॉपर बॉडी वेट, ऐसा नहीं है कोई थर्ड लैक्टेशन में गाय लग रही है या बुढ़ी लग रही है, बोलने को मैं सेकंड भी बोल दूं बट नहीं, जो बात है देखो जो चीज़ आगे जाके देनी है ना सर वही बात है। अभी थर्टी फोर थर्टी फाइव पे चलिए सर, क्योंकि फोर्टी तो आराम से निकालेगी सर ये गाय। ऐसा नहीं है कोई गाय में क्रॉस पना है कुछ और है। स्किन कोट वाइज दिखी गाय को, अडर वाइज देखिए सर, ये देखिए कितना पतली चमड़ी की गाय सर। देखिए फेस क्वालिटी देखिए गाय की, और बॉडी वेट देखिए, पेट पुट्ठा देखिए, साइज देखिए गाय का। तो ये चीज़ें मैटर करती हैं निर्मल भाई। बाकी किसान भाई सभी अवेयर हो चुके हैं, हर कोई बंदा किसी को मिसगाइड नहीं कर सकता, क्योंकि सर देखो वीडियो से, वीडियो के माध्यम से लगा लो नॉलेज, क्योंकि बहुत सी वीडियो आती है सर, मेरे से बढ़कर पड़े हैं सर, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ सर, ठीक है ना, क्योंकि नॉलेज लगा लो जितनी इकट्ठी करो उतनी कम है। मैं भी नॉलेज लेता हूँ सर जिसे लेनी चाहिए। बातें सुनो हर एक की, जो आपको बंदा नॉलेज दे रहा है ना सर, उसकी नॉलेज लो आप, ठीक है ना, आगे जाके काम आएगी। मैं भी वही करता हूँ सर, जिस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है हम मैं नॉलेज लेता हूँ सर। बट वही चीज़ें अगर आपको, आपने खाली गाय देख के वीडियो देख के मोटिवेट होके आ रहे हो ना भी हाँ यार मेरे पास इतनी, क्योंकि सर कागजी कैलकुलेशन ना खाली ऐसा नहीं है कागज में तभी आके आगे प्रैक्टिकल में बनेगी जब आप ग्राउंड लेवल पे खरे उतरोगे, मेहनत अच्छी करोगे, ठीक है ना सर। ऐसा नहीं है कैलकुलेशन कर ली आपने फोर्टी लीटर वाले की, हाँ जी इसने तीस रुपये के हिसाब से बारह सौ का दूध निकाल दिया, अगर हम टेन एनिमल लेंगे तो हमारी छः हज़ार रुपये इनकम हो रही है सर, तो एक अस्सी हो गया महीने का। तो वैसा नहीं है सर, काम करोगे मेहनत करोगे तभी जाके कैलकुलेशन भी आगे जाके प्रैक्टिकल बनेगी, ठीक है ना, रियलिटी बनेगी। किसान भाइयों देखो, मैं मेरा मोटिव किसी को डीमोटिवेट करना नहीं है, मैं भी बंदा मोटिव, मैं जो अगर कोई बंदा मेरे से मोटिवेट होता है ना सर, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मैं काम कर रहा हूँ, इनकम हो रही है सर, बहुत अच्छा चल रहा है काम। बट मेरा मेन मकसद ये है सर, मेरे से किसान मोटिवेट हो सर, कोई अपना बंदा काम स्टार्ट करे, अपने पैरों पे स्टैंड हो, मेरा मेन मकसद ये है सर।
जे गाय का भी बैकग्राउंड बता दो भाई।
ये सर सेकंड टाइम ने बच्चा दिया सर अब इसने, और इसका ट्वेंटी फोर लीटर रेडी है सर, और सात आठ दिन ब्याई।
बच्चा कब दिया?
ये सर इसको सात आठ दिन हो गए सर।
बच्चा क्या है?
बच्चा सर इसके भी फीमेल का है सर, वो ब्लैक ब्लैक इसके साथ वाली सर, ब्लैक वाली सर।
जे इसके साथ वाली ब्लैक वाली। और कितने दिनों के बच्चा देखो?
ये सर इसको सात आठ दिन हो गया सर, चौबीस लीटर पे चल रही है अभी, और यानी कि सत्ताईस अट्ठाईस सत्ताईस अट्ठाईस आराम से कर।
और दांतों में
दांतों में सर ये छः है। ये देखिए निर्मल भाई गाय का रेट सर ये दे देंगे सर सेवेंटी में सर।
रेट इसका जी सत्तर हज़ार में।
जी सर, क्योंकि सर देखो स्किन कोड देखिए गाय का, बाकी जी रेट हम करते हैं बट हमें कस्टमर आता है बार्गेनिंग करनी पड़ती।
गाय की क्वालिटी थोड़ी सी क्रॉस में है, बछड़ी प्योर में है ना?
ये सर वही चीज़ आती है, देखो आगे ग्रोथ करने में इसको ये क्रॉस सर कह सकते हैं हम पंद्रह से बीस परसेंट क्रॉस में है सर ये, ठीक है जी सर।
क्रॉस में बछड़ी बिल्कुल प्योर है ना?
बछड़ी प्योर है बट ये दूध में कम नहीं है सर, ठीक है ना, क्योंकि देखो किसान, हर एक किसान भाई की अलग अलग डिमांड होती है जी, डिमांड के अकॉर्डिंग, क्योंकि मेरे को कॉल आती हैं जी, किसी को दस परसेंट क्रॉस चाहिए, किसी को बीस परसेंट, किसी को फुल ब्रीड में, क्योंकि अपने पास से निर्मल भाई डेढ़ डेढ़ लाख की गाय सेल होकर जा चुकी हैं जो
क्योंकि ऐसा है ना, क्रॉस होगी थोड़ा सा दूध उसका फैट बढ़िया आ जाएगी।
वही सर फैट लेवल, क्योंकि अगर किसी ने दो दो तीन तीन गाय रखनी है ना सर, अगर किसी ने दो दो तीन गाय वाला कस्टमर है सर, वो बोलता है अभी उसने लोकल घर में सेल करना था दूध, ठीक है ना, तो वो फैट पे ज़्यादा चला जाता है, ठीक है ना।
हाँ फैट लेवल बढ़ जाएगा।
और बाकी एक
तो किसान भाई एक बार बछड़ी की क्वालिटी हम आपको दिखा देते हैं। सामने बछड़ियाँ मस्ती से पड़ी हैं, दोनों आराम कर रही हैं।
ये तो वही बछड़ी है जो पहले दिखाई थी उस गाय की, ये ब्लैक वाली उसकी, इसका फेस उठाना गगन, ब्लैक वाली का बछड़ी का।
पता ये देखो सर, ये चीज़ होती है सर।
हाँ देखो कितनी सुंदर है ना। ठीक है।
देखो अभी एक दस
ऐसे किसान भाइयों देखो गायें आपके सामने है, वो हल्की सी क्रॉस में है। ये आगे फार्मर ने अच्छी मेहनत करी गगन भाई ने, तो ब्रीड इंप्रूव कर ली। ऐसे ही आप करोगे तो आपका फार्म बढ़ेगा।
अभी सर देखो इस पे कोई बंदा ट्राई करेगा सर, इस बछड़ी पे, इस पे मेहनत करेगा बंदा तो अब आगे आके बढ़ावा ही देना है सर इन्होंने, ठीक है। तो ये चीज़ें मैटर करते हैं किसान भाई, मेहनत मेहनत से बढ़कर कुछ भी नहीं है सर। अगर खाली आपके पास पैसा है ना सर, आप बोलोगे पैसे से हम दूध निकाल लेंगे, नहीं, Experience, diet plan, care matter करती है सर। अगर खाली गाय लाके बांधना है तो सर मत करो, और बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर दो, मैं स्पष्ट कहता हूँ सर, डीमोटिवेट नहीं कर रहा सर, बट एक बात है रियलिटी की, क्योंकि पैसा वेस्ट करने से बेटर ये है आप कोई और बिजनेस चूज कर लो सर, ठीक है ना।
सच है। हाँ हाँ।
मेरा मेन मकसद ये है निर्मल भाई, देखो वीडियो बनाते हैं सर, हर एक बंदा बनाता है अपने मकसद के लिए बनाता है सर, इनकम के लिए बनाता है सर। मैं भी इनकम के लिए मान चलो हो रही है इनकम सर, बट मेरा मेन मकसद सर, मैं बार बार वीडियो में रिपीट कर रहा हूँ सर, मेरा मेन मकसद यही है कोई बंदा मेरे से मोटिवेट होकर कोई आता है ना, अपने लेवल पे स्टैंड हो सर वो, ठीक है ना। किसान भाइयों कहाँ पे था मैं, आपने कहाँ पहुंचा दिया, ये चीज़ें सोचकर ना कहते हैं अभी एक्साइटमेंट लगा लो या प्राउड फील लगा लो, तो वो चीज़ें आती हैं सर, ठीक है ना। Thank you sir.